Hey guys welcome back to my channel my name is Milan आज आपके साथ बात करने वाला हूँ कैसे आप cartlow से सेफली शॉपिंग कर सकते हो। आ, कोई भी फॉल्टी डिवाइस हो या जो आपने ऑर्डर किया था वो डिवाइस ना हो फिर भी आप शॉपिंग करके कैसे आपको रिटर्न करना है क्या कैसे आपको रिफ़ंड मिलेगा। और ऑर्डर करने से पहले आपको क्या क्या चीज़ ध्यान में देना चाहिए वो सब मैं बात करने वाला हूँ। ठीक है, अगर आप instalment में लेना चाहते हो, नहीं तो फुल पेमेंट करके लेना चाहते हो, कोई मुश्किल नहीं है। cartlow एक सेकेंड हैंड डिवाइस सेल करता है चीप प्राइस में। और आप वहाँ से कैसे आपको अच्छा से अच्छा प्रोडक्ट लेना चाहिए, कैसे चूज़ करना चाहिए, इसमें हम बात करेंगे। बात करने से पहले गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ठीक है तो हम cartlow में जाते हैं। cartlow पता नहीं है तो मैंने आ, मेरा पिछलो पिछला वीडियो देख सकते हैं आप। cartlow यहाँ पर ओपन हो गया। तो आप क्या लेना चाहते हैं, आपका मर्जी है, आप यहाँ पर ऊपर में कैटेगरी में चूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं मोबाइल फ़ोन्स का बारे में बात करूँगा। यहाँ पर एप्पल है, सैमसंग है, सब कुछ डिवाइस आपको मिल जाएगा यहाँ पर। instalment में नहीं तो आप डायरेक्ट पेमेंट, फुल पेमेंट करके भी ले सकते हैं, कैश ऑन डिलीवरी भी ले सकते हैं। ठीक है, तो हम एप्पल पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपको आईफोन लेना लेने से पहले क्या चेक करना चाहिए, यहाँ पर ऊपर जो टॉप में लेफ़्ट कॉर्नर में दिख रहा है आपको गुड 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 करके, ठीक है। और नीचे यहाँ पर देख सकते हैं आप pre loved pre loved pre loved लिखा हुआ है। तो हम इस पर क्लिक करके देखते हैं। आईफोन एक्स एस मैक्स है, sixty sixty four G B है। और आपको ध्यान में देखना चाहिए ये सिक्सटी फोर जी बी है और एक्स एस मैक्स है। आपको बाद में डिलीवर हो गया दूसरा एक्स, नहीं तो एक्स एस ओनली, तो आप रिटर्न कर सकते हो। और यहाँ पर प्री लव्ड का मतलब, गुड का मतलब क्या लिखा है यहाँ पर देख सकते हो, hundred percent functional, okay, one year warranty मिलेगा आपके साथ, मॉडरेट यूज, थोड़ा सा यूज किया हुआ, और ऑल कंपेटेबल एक्सेसरीज, आपको पूरा एक्सेसरीज मिलेगा, trusted by Cartlow expert, okay, tested by sorry. तो ये सब कुछ आपको चेक करना चाहिए जब आप रिसीव करेंगे तो हंड्रेड परसेंट फंक्शनल है। ठीक है, अगर एक, एक भी पार्ट्स काम नहीं करता, एक भी सॉफ्टवेयर काम नहीं करता, तो आपको रिटर्न करने का पूरा हक है। अभी यहाँ पर नीचे आपको लिखा होगा twelve months warranty, original product है, eco friendly, ten days return, fast delivery, instalment plan भी अवेलेबल है, best guarantee, best price guaranteed. ये सब कुछ आपको रीड करके लेना चाहिए और यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में पूरा रीड करना चाहिए। इसका <clears throat> बैटरी हेल्थ जो है नाइन्टी परसेंट से ऊपर होना चाहिए। अगर आपको मिलेगा eighty three percent, eighty five percent तो आप cartlow से रिटर्न कर सकते हो। आप उसको बोल सकते हो कि ये बैटरी डैमेज है। और आपको एक दो दिन यूज़ करना चाहिए। नाइन्टी परसेंट बैटरी है फिर भी आपको एक दो दिन यूज़ करना चाहिए, क्योंकि कोई कोई आईफोन जो है बैटरी नाइन्टी फाइव परसेंट दिखा देता है, लेकिन परफॉर्मेंस देता है एट्टी परसेंट वाला, सेवेंटी परसेंट वाला, ठीक है। तो आपको ये सब कुछ ख्याल करके एक दो दिन यूज़ करना चाहिए। फुल चार्ज करके हैवी यूज़ करो, उसका बैटरी कैसे ड्रेन होता है वो चेक करके। और आईफोन ले रहे हैं तो यहाँ से आपको स्क्रीन स्क्रॉल डाउन करना और यहाँ पर <clears throat> आपको ब्राइटनेस का ऑप्शन मिलेगा, उस पर एक दो सेकेंड लॉन्ग क्लिक करना तो वहाँ पर ट्रू टोन आएगा। अगर ट्रू टोन आया तो डिस्प्ले ओरिजिनल है। आपको फेस आईडी चेक करना चाहिए और पूरा कैमरा चेक करना चाहिए। सेटिंग में जाके स्टोरेज कितना है और मॉडल नंबर सब कुछ चेक करना चाहिए, ठीक है। <clears throat> तो ये सब चेक करने के बाद में आपको ठीक लगे तो रखो, नहीं तो कोई भी आपको ख़राबी है तो यहाँ पर आपको जब भी परचेस करेंगे cartlow से तो वहाँ पर रिटर्न ऑप्शन मिलेगा।